हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आप लोगों ने थर्सडे के दिन बढ़िया प्रॉफिट कमाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं Monday के दिन Bank Nifty और nifty के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, थर्सडे के दिन Bank Nifty के अंदर क्या हुआ। थर्सडे के दिन Bank Nifty फ्लैट ओपनिंग हुई और उसके बाद एक रेंज के अंदर फंस चुकी थी, जो कि एक ऑप्शन बायर के लिए ऐसा मार्केट बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। ऐसे मार्केट के अंदर ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर प्रीमियम डीके के वजह से ज़्यादातर बिगनर लॉस करते हैं। अब चलिए अब हम देख लेते हैं Monday के दिन कैसा कामकाज हो सकती है Bank Nifty के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम पहले चलते हैं वन डे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वन डे के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो Monday के दिन bank Nifty gap up opening हो सकती है। तो अगर आप लोगों ने थर्सडे के दिन पी होल्ड कर रखा है तो यहाँ पर आप लोग हो जाइए सावधान। Monday के दिन 9:15 पर मार्केट ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए अब हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है Monday के दिन Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर Monday के दिन bank Nifty gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है बयालीस हजार दो सौ बासठ का। अगर इसके ऊपर Monday के दिन गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार एक सौ नब्बे का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 100 से लेकर के 200 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है बयालीस हजार दो सौ बासठ का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार तीन का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि थर्सडे का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें, क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये, जो कि लेवल है बयालीस हज़ार एक सौ सैंतीस का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है इकतालीस हजार नौ सौ उनतीस का। अगर इसके नीचे Monday के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि एक साइकोलॉजी का लेवल होगा बयालीस हजार का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है डेढ़ सौ से लेकर के दो सौ पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद, जो कि लेवल है इकतालीस हजार नौ सौ उनतीस का, और इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा, जो कि लेवल होगा इकतालीस हजार आठ सौ पचास का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि लेवल होगा बयालीस हजार एक सौ सैंतीस का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन Bank Nifty फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन होगा बयालीस हजार दो सौ बासठ से लेकर के बयालीस हजार एक सौ सैंतीस के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है, क्योंकि अगर इस जोन में Monday के दिन Bank Nifty खुलती है तो आप लोगों को फर्स्ट आवर के टाइम पर साइडवेज के अंदर फंसता हुआ दिख सकता है Bank Nifty. तो दोस्तों आशा करता हूं Bank Nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी।
आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि Monday के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। अब चलिए अब हम चलते हैं Nifty50 के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम Nifty50 के चार्ट पर आ चुके हैं। Nifty50 के अंदर क्या हुआ थर्सडे के दिन? थर्सडे के दिन Nifty50 फ्लैट ओपनिंग हुई और उसके बाद ये वाला जो मूवमेंट था हम लोगों ने यहाँ पर कैप्चर किया था। तो जिन्होंने एनालिसिस वीडियो को फॉलो किया होगा वो लोग थर्सडे के दिन बढ़िया प्रॉफिट बनाया होगा। अब चलिए देख लेते हैं Monday के दिन कैसा मूव रह सकता है Nifty50 के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम पहले चलते हैं वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। यहाँ पर जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो Monday के दिन Nifty50 गैप अप ओपनिंग हो सकती है। तो अगर आप लोगों ने थर्सडे के दिन पी होल्ड कर रखा है तो यहाँ पर आप लोग हो जाइए सावधान। Monday के दिन 9:15 पर मार्केट ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को एग्जिट कर लें। अब चलिए अब हम चलते हैं 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपोर्टेंट निकल के आ रही है Nifty50 के अंदर Monday के दिन ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर Monday के दिन Nifty50 गैप अप ओपनिंग होती है वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 17,900 का। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,860 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 60 से लेकर के 70 पॉइंट तक का टारगेट रह सकता है। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन Nifty50 इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 17,900 का, और इस लेवल को यहाँ पर ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,940 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है जो कि थर्सडे का क्लोजिंग प्राइस है। क्लोजिंग प्राइस अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लें क्योंकि नेक्स्ट डे ट्रेड करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है ये, जो कि लेवल है 17,828।
का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन Nifty50 गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 17,771 का। अगर इसके नीचे Monday के दिन Nifty50 गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर पुट कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर आप लोगों को रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ दिखाई दे, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,810 का। और टारगेट की बात करेंगे तो अप्रॉक्सीमेट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है 50 पॉइंट का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर सेफ पुट साइड की तरफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन Nifty50 इस लेवल पर गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है, जो कि लेवल है 17,771 का, और यहाँ पर इस लेवल को ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और एसएल की बात करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर छोटा सा एसएल लगाना होगा जो कि लेवल होगा 17,730 का। और टारगेट की बात करेंगे तो फर्स्ट टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है जो कि लेवल होगा 17,828 का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर Monday के दिन Nifty50 फ्लैट खुलती है, वो कौन सा जोन होगा? वो होगा ये वाला जोन, जो कि जोन होगा 17,828 से लेकर के 17,771 के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है, क्योंकि अगर इस जोन में Monday के दिन Nifty50 खुलती है तो आप लोगों को फर्स्ट आवर के टाइम पर साइडवेज के अंदर फंसता हुआ दिख सकता है Nifty50। तो दोस्तों आशा करता हूं Bank Nifty और nifty की सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि Monday के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा प्रेडिक्शन इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।